Hello friends, welcome to my YouTube channel. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे रिमूवल ऑफ डायरेक्टर के बारे में। रिमूवल ऑफ डायरेक्टर से पहले हमने यहाँ पे डायरेक्टर की सब स्टोरी को यहाँ पे कंप्लीट किया है, जिसके अंदर ये देखा जाता है कि डायरेक्टर को किस तरीके से अपॉइंट करते हैं, डायरेक्टर्स की क्या पावर्स होती है, क्या ड्यूटीज़ होती है, क्वालिफिकेशन, डिसक्वालिफिकेशन, और इसके साथ में हमने डेन नंबर देखा है और लास्ट वीडियो में हमने यहाँ पे बात की थी ड्यूटीज़ के बारे में। तो आज के इस वीडियो में हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे रिमूवल ऑफ डायरेक्टर के बारे में। यह आपका Company law के यूनिट नंबर फोर्थ के अंदर एक टॉपिक है, तो इसको हम स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आता है आपका सेक्शन नंबर 168, रेजिग्नेशन ऑफ डायरेक्टर। मतलब जब हमारा डायरेक्टर जो है उसको हम रिज़ाइन करता है, जब हमारा डायरेक्टर जो है रिज़ाइन कर रहा है कंपनी से, तो उस कंडीशन के अंदर क्या देखा जाता है। अब यहाँ पे जो इसकी थ्योरी है वो तो यहाँ पे बुक के अंदर अच्छे से लिखी हुई है, तो यहाँ पे हमने इसको डायग्राम के इसमें समझाया है, तो डायग्राम से आपको इजीली समझ आ जाएगा, जिससे आप थ्योरी भी अपने आप यहाँ पे बना के लिख पाएंगे। तो यहाँ पे ये जो पर्सन खड़ा है इसका नाम है मिस्टर एक्स। अब इस मिस्टर एक्स को यहाँ पे कंपनी से करना है रिज़ाइन। तो सबसे पहले ये क्या करेगा, जो हमारा बीओडी है, जो हमारी कंपनी है, बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के पास में आके नोटिस ऑफ रेजिग्नेशन यहाँ पे सबमिट करेगा। अब यहाँ पे इसने सबमिट कर दिया कंपनी के अंदर। अब ये कंपनी क्या करेगी, ये जो बीओडी है हमारे, ये लोग क्या करेंगे, within a thirty days D I R twelve ये यहाँ पे सबमिट कर कर आएंगे आर ओ सी के पास में। आर ओ सी होता है आपका रजिस्ट्रार, उसके पास में जाके यहाँ पे सबमिट कर कर आएंगे। अब इसके साथ में कंपनी क्या करेगी, जब भी उसके पास में इस तरीके का रेजिग्नेशन यहाँ पे कोई भी एम्प्लॉय, कोई भी डायरेक्टर यहाँ पे दे के जाता है, तो वहाँ पे वो within a thirty days D I R twelve यहाँ पे सबमिट कर कर आएगी आर ओ सी के पास में। और ये जो पर्सन यहाँ पे रिटायरमेंट चाहता है, ये जो रेजिग्नेशन दे रहा है, अब ये पर्सन क्या करेगा यहाँ पे, ये भी within a thirty days D I R form number eleven यहाँ पे सबमिट करेगा आर ओ सी के पास में। तो अगर कोई पर्सन है, जैसे यहाँ पे मिस्टर एक्स थे, ये सबमिट कर कर आएंगे डी I R number eleven, और जो हमारा बोर्ड है वो सबमिट करेगा डी I R number twelve. तो ये दोनों सबमिट कर कर आएंगे आर ओ सी के पास में। अब ये आता है आपका रेजिग्नेशन के केस में, जो होता है आपका सेक्शन नंबर 168। इसके बाद में आता है हमारा रिमूवल ऑफ डायरेक्टर। मतलब जब कंपनी खुद चाहती है किसी रिमूव करना किसी डायरेक्टर को, तो वो किस तरीके से कर सकती है। अब ये आता है आपका सबसे पहले सेक्शन नंबर 169 के अंदर, जिसके अंदर अब यहाँ पे ये तीन डायरेक्टर्स दिख रहे हैं। ये तीन लोग क्या है, ये कंपनी के अंदर डायरेक्टर है। अब इनके पास में क्या है, एक परसेंट वोटिंग पावर होना चाहिए, और साथ में इनकी जो पेड अप कैपिटल है ना, पेड अप शेयर कैपिटल, वो पाँच लाख। अब इन दोनों में से जो भी लोअर चीज़ होगी ना, उसको हम यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेंगे। अब इन डायरेक्टर्स के पास में यहाँ पर एक परसेंट का वोटिंग पावर होना ही चाहिए।
अब इसके बाद में अगर इनको रिमूव करना है तो ये क्या करेंगे? अब सबसे पहले क्या करेंगे, shall send a special notice to a company at least fourteen days before form AGM और ईजीएम। अब एजीएम ईजीएम होने से पहले चौदह दिन पहले तक ये स्पेशल नोटिस जो है वहाँ पे कंपनी के अंदर देकर आएँगे। अब कंपनी क्या करेगी, जिस भी पर्सन के, जिस भी पर्सन के लिए यहाँ पे रिमूवल का ये आया है उसको यहाँ पर एक कॉपी जो है वो सेंड करेगी। कॉपी ऑफ स्पेशल नोटिस जो है वो वहाँ पे उस पर्सन को सेंड किया जाएगा। अब ये पर्सन क्या करेगा, ये पर्सन यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन लेटर जो है ये सबमिट करेगा कंपनी के अंदर। अब इतनी बात तो आपको समझ आई होगी। अ, इसके अंदर हमने ये देखा है कि अगर कोई डायरेक्टर्स है वो किसी पर्सन को यहाँ पे हटाना चाहते हैं तो वो क्या करेंगे, सबसे पहले उनके पास एक पर्सन का वोटिंग पावर होना चाहिए या फिर उनकी जो पेड अप शेयर कैपिटल है वो पाँच लाख तक की होनी चाहिए। अब which ever is lower हम यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेंगे। अब ये जो डायरेक्टर्स है यहाँ पे कंपनी को क्या देंगे, ए, सबसे पहले यहाँ पे स्पेशल नोटिस देकर आएँगे कंपनी में और ये चौदह दिन पहले देंगे एजीएम ईजीएम होने से पहले। अब ये कंपनी क्या करेगी, कॉपी ऑफ स्पेशल नोटिस यहाँ पे देकर आएगी उस पर्सन को जिसको वहाँ पे वो रिमूव करना चाहते हैं। अब ये जो पर्सन है जिसके पास में ये रिमूवल का आया है, अब ये क्या करेगा, लेटर ऑफ रिप्रेजेंटेशन यहाँ पे सबमिट करेगा कंपनी को। अब कंपनी क्या करती है यहाँ पे, कंपनी शेल सर्कुलेट आ, कंपनी यहाँ पे सर्कुलेट करेगी कॉपी ऑफ स्पेशल नोटिस। अब वो क्या करेगी, कॉपी ऑफ स्पेशल नोटिस वहाँ पे सर्कुलेट करेगी, रिप्रेजेंटेशन लेटर दिखाएगी at least seven days before AGM. अब कंपनी के पास में यहाँ पे सात दिन का टाइम होता है एजीएम होने से पहले का, और यहाँ पे कंपनी जो है ओआर को पास करेगी। ओआर में आता है आपका ऑर्डिनरी रेजोल्यूशन को पास करेगी। उसके बाद वो जो डायरेक्टर है उसको वहाँ पे रिमूव किया जाएगा। और लास्ट में जो है D I R number twelve जो है वो सबमिट कर कर आएगी आर ओ सी के पास में। जैसे अभी मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि within a thirty days D I R form number twelve जो है वो सबमिट करेगी आर ओ सी के में। तो रिमूवल के केस में यहाँ पे कंपनी के पास में क्या-क्या काम करना पड़ेगा, कंपनी को सबसे पहले सर्कुलेट करना पड़ेगा copy of special notice, representation letter at least seven days before AGM, AGM होने, एजीएम ईजीएम होने से सात दिन पहले तक उसे यहाँ पे सबमिट करना पड़ेगा, ओआर पास करवाना पड़ेगा। उसके बाद में उस डायरेक्टर का वहाँ पे रिमूवल जो है वो देखा जाएगा, उसको वहाँ पे हम रिमूव कर देंगे हमारी कंपनी से। और उसके बाद में जो कंपनी है लास्ट के अंदर क्या करेगी, D I R form number twelve जो है वो सबमिट कर कर आएगी आर ओ सी के पास में। तो ये दोनों सेक्शन आते हैं आपके रिमूवल के अंदर। और इसके अंदर हमने यहाँ पे पूरी कहानी देखी है कि किस तरीके से किसी डायरेक्टर को यहाँ पे रिमूव किया जाता है कंपनी के अंदर।
A company can initiate change among MD, directors, managers, secretary of a company with registrar of a company within 30 days. अब कंपनी के पास में यहाँ पे कितना दिन का टाइम बताया गया है? यहाँ पे तीस दिन का टाइम जो होता है वो कंपनी के पास में होता है। अब जैसे कि इस वाली स्लाइड के अंदर भी हमने यहाँ पे देखा है कि कंपनी के पास में तीस दिन का टाइम यहाँ पे गिवन होता है। तो ये था आपके रिमूवल ऑफ डायरेक्टर की वीडियो के अंदर। तो इस टॉपिक के अंदर बस इतना ही है। इसकी जो थ्योरी है वो अब यहाँ पे आप अच्छे से बना के लिख पाएंगे। डायग्राम से हमने अच्छे से इसके अंदर समझ है। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए हो तो आप सब्सक्राइब करें और आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much for watching.